दोस्तों, कक्षा नौ गणित के महत्वपूर्ण प्रश्नों की जो श्रृंखला हमारी चल रही है उसमें आज हम करेंगे बहुपद के महत्वपूर्ण प्रश्न। इस वीडियो में मैंने बहुपद के 10 क्वेश्चन लिए हैं और इसका एक और भाग आएगा, उसमें भी 10 क्वेश्चन और होंगे आपके। अगर आप इस सीरीज को अच्छे से फॉलो करते हो तो आपके एग्जाम में आपको बहुत मदद मिलेगी। और बाकी वीडियोस के क्वेश्चंस के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो प्लेलिस्ट है उसमें आप क्लिक करेंगे तो वहां आपको वीडियो प्राप्त हो जाएंगे। जैसे जैसे मैं वीडियो बना रहा हूं उस प्लेलिस्ट में ऐड करता जा रहा हूं, तो वहां पे आपको बाकी वीडियोस प्राप्त हो जाएंगे। तो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन ये है, निम्नलिखित व्यंजकों में से कौन से बहुपद हैं, कारण सहित उत्तर दीजिए। यहां पर आप देख सकते हैं ये चार व्यंजक हैं, इनमें कौन कौन से बहुपद हैं और वो क्यों बहुपद हैं ये हमें बताना है। बहुपद होता क्या है अगर आपको पता हो। देखो यहां पर ये सारे व्यंजक हैं, लेकिन बहुपद केवल वही होते हैं जिनमें जो चर हैं उनकी घात पूर्ण संख्या होती है। तो जो चर हैं उनकी घात पूर्ण संख्या होनी चाहिए। पूर्ण संख्या का क्या मतलब है? Zero one two three four इस तरह से। ये तो अगर हम बात करें पहले की, ये बहुपद नहीं है। क्यों? आप यहां पर कहेंगे कि यहां पर सभी चरों की घातें पूर्ण संख्या नहीं है, या फिर आप ये कहोगे कि x की घात तीन बटे दो है जो पूर्ण संख्या नहीं है, इसीलिए यह व्यंजक बहुपद नहीं है। अब सेकंड पे आते हैं, क्या सेकंड बहुपद है? सेकंड बिल्कुल बहुपद है। क्यों? क्योंकि यहां पे जो चर हैं उनकी घातें पूर्ण संख्या है, तो ये हम लिखेंगे। तो हाँ, ये बहुपद है। कारण आप समझ गए, जो चरों की घातें पूर्ण संख्या है, इसीलिए। तीसरा, अब पूर्ण संख्या क्या मतलब, देखो यहाँ पे x की घात चार है, यहाँ पे x की घात एक है, तो चार भी पूर्ण संख्या होती है, एक भी पूर्ण संख्या होती है, है ना, तो इसीलिए। तीसरा पहले हम भाग देंगे, यानी यहाँ पर है x की घात चार प्लस x की घात तीन प्लस x बटे x, इनको हम पहले अलग अलग करेंगे। ये चार भाग, ये चार ऊपर है, एक नीचे है, भाग देने पर घातें माइनस हो जाती हैं, तो ये x की घात तीन हो जाएगा। यहाँ पर एक घात से एक घात कट गया, आप ये समझ लो एक x से एक x cut गया, दो बच गया, और यहाँ x से x कटा तो एक आ गया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बिल्कुल यह बहुपद है, क्योंकि जो चर है उनकी घात पूर्ण संख्या है, ये तीन और ये दो। देखो अब चौथे की अगर हम बात करें, यानी तीसरा था, चौथा बिल्कुल नहीं है, साफ दिख रहा है। कैसे? पहले हम इसको लिखेंगे इस तरह से, ये वर्गमूल का मतलब होता है हाफ पावर, तो तीन बटे दो हो जाएगा, ठीक है। इस वर्गमूल का मतलब होता है जो पावर है, घात है, उसमें हाफ आएगा, एक बटे दो आएगा।
बाकी को तो एज it is लिखेंगे, लेकिन यहाँ पर हम फिर वही कारण लिखेंगे जो, जो कारण हमने यहाँ पर लिखा था, बस x की जगह पे y आ गया है कि y की घात तीन बटे दो है जो पूर्ण संख्या नहीं है, इसलिए यह व्यंजक बहुपद नहीं है। ठीक है, तो I hope आपको ये समझ आ गया होगा question number one. Question number two की ओर बढ़ते हैं। यहां पर हमें बताना है कि x plus one किस बहुपद का गुणनखंड है। तो कैसे पता करते हैं? जब भी हमें यह पता करना हो गुणनखंड है कि नहीं है, तो पहले क्या निकालते हैं? पहले शून्यक निकालते हैं। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, x plus one को हम पुट करते हैं ज़ीरो और इससे x आ जाता है माइनस वन। अब हम एक एक करके यहां रखेंगे, जहां ज़ीरो आएगा वो गुणनखंड होता है। ठीक है, यहां रखो। अब ये बहुविकल्पीय प्रश्न है, मल्टीपल चॉइस, इनमें एक ऑप्शन करेक्ट है, तो ये आप डायरेक्ट पता करके ऐसे हम दे यहाँ पे एक एक करके हम रखेंगे और देखेंगे कहाँ पे ज़ीरो आ रहा है। ये तीन प्लस माइनस वन की power two minus one plus one, देखो माइनस वन की पावर थ्री माइनस वन होता है, ध्यान रखना। माइनस वन की जब घात विषम संख्या होती है तो फिर माइनस वन आता है, और माइनस वन की घात जब सम संख्या होती है तो प्लस वन आता है, ये ध्यान रखना। अब जैसे यहाँ पर माइनस वन की घात दो है तो ये प्लस वन आएगा, माइनस माइनस का ये प्लस हो गया और ये प्लस वन है, तो ये ज़ीरो तो नहीं हो रहा है क्योंकि ये एक से एक कटा तो दो आ गया, ये ज़ीरो नहीं है, यानी ये तो गुणनखंड नहीं है। अब दूसरा वाला देखते हैं, तो ऐसे एक एक करके हम पता करेंगे। दूसरा वैसे होना चाहिए मेरे हिसाब से, माइनस वन की घात तीन प्लस माइनस वन की घात दो plus minus one plus one, minus one की पावर तीन माइनस वन होता है, माइनस वन की घात दो प्लस वन होता है, फिर ये माइनस वन प्लस वन और ये इससे ये कटा और यहाँ से एक कट ये कट गया और ये ज़ीरो आ गया। इसका ऑप्शन बी करेक्ट है। ठीक है, इसके बाद ये बाकी ऑप्शन मुझे नहीं लगता कि ये करेक्ट होंगे। ऑलराइट, अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की ओर। गुणनखंड कीजिए, हमें यहाँ पर गुणनखंड इसका करना है। देखो देखने से क्वेश्चन बहुत मुश्किल लग रहा है, बट ये क्वेश्चन है बड़ा आसान। इसका कारण यह है कि यहाँ पर x की घात एक तो चार है और दूसरा x की घात दो है। अगर यहाँ पर x की घात तीन होता और x होता, अगर ये होते तो ये बड़ा मुश्किल प्रश्न होता। ये प्रश्न बड़ा आसान है। कैसे? देखो, अगर हम यहाँ x की घात दो को y रख दें तो x की घात चार क्या हो जाएगा? Y square हो जाएगा। तो जो ये है हमारे पास गुणनखंड करने के लिए, इसको हम थोड़ा छोटा बना सकते हैं और ये हो जाएगा, देखो y का वर्ग minus three y plus two. और अब ये तो आराम से हम इसे कर सकते हैं, इसके गुणनखंड।
यहाँ पर ये दो है तो दो के ऐसे गुणनखंड करो जिसको प्लस करके तीन आए तो ये होता है दो और एक, दो एकम दो और दो और एक तीन, यानी ये हो जाएगा y square minus two y minus one y लिखो या केवल वाई लिख दो प्लस टू। वाई कॉमन है यहाँ पे तो y minus two minus one common y minus two, और ये y minus two यहाँ कॉमन आया, अंदर y minus one यहाँ बचा। अब क्या करना है हमें, y y y, अब y की जगह पे वापस x square हमें रख देना है, तो ये है x square minus two और ये है x square minus one. समझ गए? अब आगे देखिए, यहाँ पे x square तो ठीक है, जो दो है इसको हम लिख सकते हैं रूट टू का स्क्वायर, और जो यहाँ पर x square ठीक है और वन को हम लिख सकते हैं वन स्क्वायर। अब ये क्या होगा, यहाँ पर देखो एक फॉर्मूला हमारे पास होता है कि x square minus y square बराबर x plus y into x minus y, ये होता है हमारे पास ये फॉर्मूला। ये हम यहाँ पर लगाएंगे, यानी दो चीज़ें स्क्वायर में माइनस में है, एक बार उन्हें प्लस कर दो, एक बार माइनस कर दो। तो एक बार हमने प्लस किया और एक बार ये माइनस किया, ऐसे यहाँ पर x plus y into x minus y, और ये हमारा आंसर आ चुका है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर, यह प्रश्न शेषफल प्रमेय पर आधारित क्वेश्चन है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे क्वेश्चन देखने में बड़ा मुश्किल लग रहा है, बट है बड़ा आसान क्वेश्चन ये। तो क्या है ये क्वेश्चन, हमारे पास ये दो बहुपद दिए हैं और इनको भाग दिया जाता है x plus one और x minus two से, यानी ये जो पहला बहुपद है इसको भाग दिया जाता है x plus one से और जो ये दूसरा बहुपद है इसको भाग दिया जाता है x minus two से। भाग देने पर ये शेष आते हैं आर वन और are to. अगर ऐसा है तो हमें ए का मान ज्ञात करना है। तो देखो हम कैसे करेंगे इसको। सबसे पहले देखो इसको किससे भाग दिया जाता है, x plus one से, है ना। तो इसको हम नाम दे देते हैं कोई पी एक्स इस बहुपद को। तो x cube plus two x square minus five a x minus seven. अब देखो x plus one से हम भाग दे रहे हैं ना, तो जिससे भाग देते हैं उसको रख दो ज़ीरो, तो ये x आ चुका है माइनस वन। और अब शेषफल प्रमेय के अनुसार अगर हम ये माइनस वन यहाँ पर रखेंगे तो इसका शेषफल आ जाएगा। यही है शेषफल प्रमेय, यानी जो आर वन है वो कैसे निकलेगा, x की जगह पे हमें रखना होगा माइनस वन, तो हम ये माइनस वन रखेंगे, माइनस वन की घात तीन plus two into minus one की घात दो minus five a minus one minus seven, ये हो जाएगा minus one plus two minus minus का plus five a minus seven, और ये हो गया है फाइव ए और ये माइनस का आठ, six, five a minus six आ गया है। अच्छा, और अब ये दूसरा बहुपद है, इसको हम नाम देते हैं q x, x cube plus a x square minus twelve x plus six. अब यहाँ इसे भाग दे रहा है एक्स माइनस टू, तो हम एक्स माइनस टू को रखेंगे ज़ीरो और एक्स आ जाएगा टू। तो शेषफल प्रमेय के अनुसार ये जो टू है अगर हम इसमें रखते हैं तो शेषफल आ जाएगा, यानी इसका शेषफल क्या है, are to है, are to आ जाएगा। तो ये हमने रखा टू यहाँ पर रखा, दो की घात तीन प्लस ए इंटू दो की घात दो minus twelve into two plus six, इसको हम हल करेंगे, ये हुआ आठ प्लस फोर ए माइनस चौबीस प्लस सिक्स, और ये हो जाएगा फोर ए, आठ से चौदह, चौदह में से चौबीस गया दस, तो दस माइनस का आएगा, बड़ा बड़ा चिन्ह आता है। तो हमारे पास ये आर वन है और ये are to है। अब क्वेश्चन में ये कंडीशन दी है कि two R one plus R two equals to six, तो यहाँ पर हम रखेंगे आर वन क्या है, five a minus six, R two क्या है, फोर ए माइनस टेन, ये है सिक्स, ठीक है। तो दो से गुणा करेंगे तो टेन ए माइनस ट्वेल्व, आप समझ गए ना, आर वन ये निकला, are to ये निकला, और ये क्वेश्चन में कंडीशन दी है, इसमें हम आर वन are to रखेंगे और ए हमें निकालना है फाइनली। तो ये हो गया है इस तरह से ten plus four fourteen a, और ये बारह माइनस ये माइनस का बाईस हो गया, fourteen a equals to twenty eight, और ए आ जाएगा, ये फोर्टीन नीचे आएगा, तो ये आंसर आ गया है टू, और ये हमारा फाइनल आंसर है। ओके, तो इस तरह से ये क्वेश्चन होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव में हमें इसका गुणनखंड करना है। यहाँ पर जो फॉर्मूला यूज़ होगा गुणनखंड करने में वो पहले मैं लिख देता हूँ, जिससे आपको आइडिया रहे कि हम किस तरह से इसमें आगे बढ़ेंगे। फॉर्मूला इसमें यूज़ होता है, देखो, A plus B x plus y plus z, इसका स्क्वायर होता है x square plus y square plus z square plus two x y plus Two y z plus two z x, ये है फॉर्मूला। तो हमने जो ये यहाँ पर लिखा है इसको हमने ये रूप देना है और फिर हम इसको ये लिख देंगे सिंपल, इस तरह से हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो अब इसको लिखना शुरू करते हैं इस रूप में, लेकिन सबसे पहले आपको ध्यान रखना है माइनस साइन का। तो माइनस कहाँ कहाँ है, माइनस एक इधर है और एक इधर है। अब इनमें देखो क्या कॉमन है, मीन्स दोनों में x है या दोनों में y है या दोनों में z है, तो आप ये पाएंगे कि दोनों में है x। इसका ये मतलब हुआ कि x वाला माइनस होगा। तो इसको हम कैसे लिखेंगे, तो इसको पूर्ण वर्ग करके लिखना है, तो माइनस रूट टू एक्स इसका ही होगा स्क्वायर, y तो सीधे ही है y स्क्वायर, और जो ये z, ये एट है, एट होता है टू रूट टू का स्क्वायर, तो इसको हमने ये लिख दिया है। यही सबसे मुश्किल स्टेप है इस पूरे क्वेश्चन का, आगे तो बड़ा आसान है। कैसे देखो, अब इसके बाद इसको तो बिल्कुल मत देखो, इसको देखो ही मत, आप फॉर्मूले पर फोकस करो। क्या है यहाँ पर, टू एक्स वाई, तो टू एक्स ये है, वाई ये है, तो two x y plus two y z, two y और जेड है ये, two root two plus two z x, two z x. देखो जेड एक्स लिखो या एक्स जेड लिखो, बात एक ही है, ओके। कई बारी बुक में एक्स जेड लिखा होता है और बच्चे कहते हैं सर बुक में तो ये लिखा है आपने गलत कर दिया, तो ऐसा नहीं है, बात एक ही है। तो जेड ये है और एक्स क्या है फिर से ये, तो ये ओके। और अब इसको हम किस रूप में लिखेंगे, अब हम जानते हैं कि जो ये है इसको हम ऐसा लिख सकते हैं x plus y plus z का स्क्वायर, यानी इसको यहाँ से हटा देते हैं, x plus y plus z इसका स्क्वायर, ठीक है। अब ये स्क्वायर है तो दो बार लिखा जाएगा क्योंकि हमें गुणनखंड करना है, तो यानी इनको अलग अलग लिखना है फाइनली, और ये हमारा आंसर आ गया है। ओके, यहाँ पर ये फॉर्मूला था, इसको मैं एक बॉक्स में लिख देता हूँ, ये है। तो I hope आपको ये सोल्यूशन समझ आया होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, यदि यहाँ पर ये आप देख रहे हैं इसका गुणनखंड ये है x प्लस टू और इससे विभाजित करने पर शेषफल बारह आता है, तो ए और बी का मान ज्ञात करो। ओके, देखो, इस क्वेश्चन से आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेंगी, इसीलिए मैं कहता हूँ कि ये क्वेश्चन एग्जाम में आ भी सकते हैं, नहीं भी आ सकते, लेकिन इतना तो पक्का है कि आपको बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा और आपको एग्ज़ाम में बहुत मदद मिलेगी। इसलिए इन क्वेश्चंस को आपको बहुत अच्छे से देखना चाहिए। अब इसमें भी आप देखोगे, ये इसका गुणनखंड x प्लस टू है, इस बात का क्या मतलब है? इस बात का ये मतलब है कि देखो, पहली बात तो इसको हम नाम दे देते हैं पी एक्स करके, a x cube plus b x square minus five x plus two. अब इसका गुणनखंड x प्लस टू है, तो x प्लस टू को हम रखेंगे ज़ीरो और x आया माइनस टू। यही हम शेषफल प्रमेय में भी करते हैं इसी तरह से, ठीक है। अब x प्लस टू इसका गुणनखंड है, तो इसका मतलब यह है कि x बराबर माइनस टू हम इसमें रखेंगे तो ये ज़ीरो आ जाएगा, क्योंकि पूरा गुणनखंड ही है तो इसका शून्य हो गया है। यानी अगर हम x की जगह पे माइनस टू रखेंगे तो ये चीज़ ज़ीरो आ जाएगी। माइनस टू का cube plus minus two square minus five, ये चीज़ ज़ीरो हो गई है। तो यहाँ पे एक, ये एक समीकरण हमें मिल जाएगा। इसको सिंप्लीफाई करते हैं, minus eight a plus four b plus ten plus two equals to zero, और ये हो गया है minus eight a plus four b plus twelve equals to zero. Four से भाग देंगे तो ये टू ए है, ये बी बचा, ये थ्री बचा, और हम ये लिख सकते हैं टू ए अगर उधर जाएगा माइनस बी, ये हमारी एक इक्वेशन आ गई, एक समीकरण ये आ गया है। ओके, और अब हम क्या करेंगे, अब ये है, इससे भी, इससे विभाजित करने पर शेषफल बारह आता है, तो अब इस बार इसको ज़ीरो रखो तो x क्या आया टू। अब यहाँ पर हमने रखना है टू, जैसे माइनस टू रखा था ना पहले, अब टू रखना है, तो a into two square two cube plus, तो टू हमने रखा। अब और ये आएगा बारह, शेषफल प्रमेय के अनुसार उसमें यही करते हैं, जिससे भाग देते हैं उसको ज़ीरो रखते हैं, x आता है उसको पुट करते हैं और वो शेषफल होता है। पीछे भी हमने एक क्वेश्चन इस तरह से किया था, तो यहाँ पर ये आ जाएगा eight a plus four b minus ten plus two equals to twelve.
Eight A plus four B, ये हुआ माइनस का आठ, अगर उधर जाएगा तो ये बीस हो जाएगा। चार से भाग देंगे तो ये होगा two A plus B equals to five. ये हमारा सेकंड इक्वेशन आ गया है। ये दोनों इक्वेशन है। अब इनको हम हल करेंगे तो two A minus B equals to three, दूसरा two A plus B equals to five, plus करेंगे बी कट जाएगा, फोर ए बराबर आया आठ और ए बराबर है दो। अब ए के मान को हम इसमें रखेंगे तो two into two plus B बराबर है पाँच, तो बी आ जाएगा वन। तो हमारे आंसर आ चुके हैं, ए बराबर टू, बी बराबर एक। फाइन। क्वेश्चन नंबर सेवन है, यदि ए माइनस बी है माइनस एट और ए ए बी है माइनस बारह, तो A cube minus B cube का मान हमें ज्ञात करना है। देखो A cube minus B cube का फॉर्मूला इसके लिए आपको पता होना चाहिए, अगर ये पता है फिर तो सब कुछ आसान है। तो ये है A minus B A square plus B square plus A B. इतना समझ आया अभी तक का? बिल्कुल मुश्किल नहीं है। हाँ, फॉर्मूला अगर याद नहीं फिर तो मुश्किल ही है, बट फॉर्मूला अगर आपको याद है तो फिर तो आसान है। इसके अलावा अब आप यहाँ पर फोकस करो, ठीक है। आप ये सोच रहे होंगे कि सर हमारे पास ए माइनस बी तो है, ए बी भी है, इसका क्या करें हम? तो चलो करते हैं इसकी व्यवस्था। हमारे पास ये ज्ञात करने का एक तरीका ये है कि ए माइनस बी का स्क्वायर लिखो। क्या होता है ए माइनस बी का square? A square plus B square minus two A B होता है ना। अगर टू ए बी में इस तरफ लेके आऊँ तो A square plus B square और इसको बराबर की दूसरी साइड लेके जब जाएंगे तो माइनस का प्लस हो जाएगा। समझ गए आप? तो A square plus B square यहाँ से निकलेगा। चलो निकाल देते हैं वैल्यू। ए माइनस बी है माइनस आठ और ये है माइनस बारह, sixty four minus twenty four और ये हुआ है चालीस। ठीक है, यानी इसकी व्यवस्था हमने कर दी है। और अब A cube minus B cube, A minus B minus आठ, ये चालीस है, और ए बी ए बी है माइनस बारह तो प्लस का माइनस हो जाएगा ये तो माइनस बारह ये आ जाएगा, यानी minus eight into twenty eight और ये है आठ आठ अठे चौंसठ का चार छः आठ दूने सोलह छः बाईस माइनस टू ट्वेंटी फोर, ये हमारा आंसर है। ओके, अब हमारे पास ये क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में बहुत सारे स्टेप यूज़ होते हैं, आप आराम से इन स्टेप्स को देखो और समझो। तो सबसे पहले क्या करते हैं, जो ये लास्ट में लिखा है इसके करते हैं गुणनखंड। मतलब बयालीस जो है उसके क्या क्या गुणनखंड होते हैं, तो ये प्लस माइनस वन होता है, प्लस माइनस टू है, प्लस माइनस थ्री है, प्लस माइनस सिक्स है, प्लस माइनस सेवन है, और क्या है, प्लस माइनस फोर्टीन है, प्लस माइनस ट्वेंटी वन है, और फिर प्लस माइनस फोर्टी टू है। मीन्स ये सभी इस फोर्टी टू को विभाजित कर सकते हैं, भाग दे सकते हैं। अब हमें क्या करना होता है कि सबसे पहले तो इसको पी एक्स नाम दे देते हैं, जो हमारे पास ये बहुपद है, x cube minus ten x square minus fifty three x minus forty two. तो सबसे पहले एक एक करके हम लेते हैं, पहले वन लो, देखो ज़ीरो आ रहा है कि नहीं आ रहा है, फिर माइनस वन लो, देखो ज़ीरो आ रहा है कि नहीं आ रहा है, फिर टू माइनस टू, कभी ना कभी तो ज़ीरो आएगा। तो एक एक करके पहले वन करके, तो देखो अब सारे हम यहाँ पे नहीं रखेंगे, पहले हम देखेंगे कि ज़ीरो आ किससे रहा है, वही हम यहाँ पे लिखेंगे। ओके, तो वन रख के देखते हैं, वन रखा तो ये one minus ten minus fifty three minus forty two, zero नहीं, ज़ीरो का नहीं आएगा, वन हटाओ, माइनस वन रख के देखते हैं, माइनस वन माइनस टेन, ये प्लस फिफ्टी थ्री हो जाएगा, माइनस फोर्टी टू, यस ये ज़ीरो आ रहा है, नाइस। तो हम लिखेंगे कि x बराबर माइनस वन रखने पर, तो ये हो जाएगा माइनस वन का cube minus fifty three minus one minus forty two, minus one, ये माइनस टेन, ये माइनस माइनस का plus fifty three minus forty two, plus वाले देखें फिफ्टी थ्री और माइनस वाले फिफ्टी थ्री, यानी ये ज़ीरो आ गया है। इसका मतलब क्या है कि देयरफॉर वन को उस तरफ लेके जाओ, माइनस वन को, तो क्या हो जाएगा, प्लस वन हो जाएगा ना, तो यानी x plus one P x का एक गुणनखंड है, एक गुणनखंड तो आ गया है। अब हमें बाकी गुणनखंड निकालने हैं, तो अब अगले स्टेप पे आ जाओ। अब हम क्या करते हैं, अब हम इसको भाग देंगे। तो हमारे पास से बहुपद यहाँ पे X cube minus ten x square minus fifty three x minus forty two, इसको हम भाग देंगे x प्लस वन से, x प्लस वन से भाग देंगे, ठीक है। तो भाग कैसे देते हैं, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको आता होगा भाग देना, फिर भी मैं आपको समझा देता हूँ। देखो इसका पहला और इसका पहला देखो, x में किसका गुणा करेंगे कि x क्यूब आ जाए, तो इसमें करेंगे गुणा x स्क्वायर का, तो क्या आ जाएगा ये x क्यूब आ जाएगा, और साथ में इसमें भी गुणा करेंगे तो ये x स्क्वायर आ जाएगा। इनके चिन्ह बदलेंगे हम, माइनस माइनस, पहला वाला कट जाएगा, वो हमेशा कटेगा ही। अब हो जाएगा minus eleven x square minus fifty three x minus forty two. फिर से हम वही करेंगे कि ये पहला देखो और ये पहला देखो, इसमें कितने का गुणा करेंगे ये आ जाए, ये हम करेंगे माइनस ग्यारह एक्स का गुणा, तो ये आ जाएगा, यानी माइनस ग्यारह एक्स स्क्वायर माइनस ग्यारह एक्स। तो ये माइनस माइनस का मतलब साइन चेंज करेंगे हम, क्योंकि हम माइनस करेंगे, और इससे ये कटा। अब यहाँ पर माइनस तिरपन प्लस ग्यारह होता है माइनस बयालीस एक्स, माइनस बयालीस, और फिर वही दोहराएंगे हम कि ये पहला और ये पहला देखो, यानी माइनस बयालीस का गुणा करना है हमें। तो माइनस बयालीस का गुणा करेंगे तो ये माइनस बयालीस एक्स हुआ, माइनस बयालीस, साइन चेंज करेंगे हम, ये दोनों कट जाएंगे। तो कहने का ये मतलब है कि जो हमारे पास ये बहुपद है, दिया हुआ बहुपद, ये हो जाएगा क्या, x प्लस वन तो ये है, है ना, मतलब ये चीज़ है दिस इंटू दिस, यानी इसका इसके साथ गुणा, ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस ग्यारह एक्स माइनस बयालीस। और अब हमने यहाँ पर गुणनखंड करना है, जो कि बिल्कुल मुश्किल काम नहीं है। बयालीस के ऐसे दो भाग करो, गुणा करके बयालीस होना चाहिए और माइनस करके ग्यारह होना चाहिए, तो ये है चौदह और तीन, तो ये हो जाएगा देखो x square minus fourteen x plus three x minus forty two, x plus one, x common लिया, x minus fourteen, three common लिया हमने, x minus fourteen, okay, x plus one, इन दोनों में x माइनस फोर्टीन आ रहा है और x प्लस थ्री, और ये हमारा आंसर है। इस तरह से इसके गुणनखंड हमने कर दिए हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर नाइन है, यदि x प्लस वाई बराबर आठ और एक्स वाई फिफ्टीन है तो हमें इसका मान ज्ञात करना है x square plus y square का। ओके, तो फॉर्मूला होता है x plus Y square बराबर x square plus y square plus two x y, है ना। अब हमारे पास x plus Y है और एक्स वाई भी है, ये निकालना बड़ा आसान है। आठ का वर्ग बराबर x square plus y square plus two into fifteen, तो ये है sixty four equals to x square plus y square plus thirty, और x square plus y square हो जाएगा सिक्सटी फोर माइनस थर्टी यानी थर्टी फोर, और ये हमारा आंसर है। ओके, क्वेश्चन नंबर टेन है, इसके हमें गुणनखंड ज्ञात करने हैं। तो हमारे पास है एक्स क्यूब, मतलब ये क्वेश्चन है, इसके चार ऑप्शन हैं, x cube minus x square y minus x y square plus y cube. अगर हम यहाँ एक्स स्क्वायर कॉमन लें तो अंदर बचेगा एक्स माइनस वाई, यहाँ कॉमन लेंगे अगर हम वाई स्क्वायर तो अंदर बचेगा एक्स माइनस वाई, तो ये हो गया है एक्स माइनस वाई दोनों से कॉमन आएगा और ये x square minus y square, ठीक है। अब यहाँ पे x square minus y square फिर से होता है x plus y into x minus y, x minus y दो बार है और एक्स प्लस वाई एक बार है, है ना, और इसका ऑप्शन बी करेक्ट है यही। तो इस तरह से है, सिंपल है। I hope ये स्टेप्स आपको समझ आ गए होंगे। ऑलराइट, तो इसी के साथ ये वीडियो समाप्त होता है। I hope आपको सभी क्वेश्चंस अच्छे से समझ आए होंगे। बहुपद के Important Questions का एक और भाग आएगा और फिर जो बाकी Chapters है वन बाय वन वो भी कवर होंगे, और सभी का लिंक आपको जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट होगी उसमें मिल जाएंगे। अपने फ्रेंड्स के साथ में ये वीडियो ज़रूर शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care.